पंडित, शास्त्री, ये कई जगे ये शब्द यूज हुए हैं, वैसे मुझे पता है कि मराठि फिल्मों में हिंदू धर्म को लेकर या हिंदू धर्म की फ्रैंक्लि इस पेकिग मैंने बहुत गंदे गंदे टीजर देखे मराठि फिल्मों के भी मुझे नहीं याद कि मैंने किस फिल्म में देखा था मराथी स्पेशली काई मित्रमंडली बहुत बहुत आप सभी को घमा घणी देख रहे हैं राजस्तानी रियेक्शन अब हम फुल बंती का ट्रेलर रियेक्शन करेंगे मैंने जो पहले किया था वो टीजर रियेक्शन था मुझे यह लगा था मैं इस आईडिय में था मैं इस अजम्शन में था कि वो ट्रेलर रियेक्शन है नहीं वो टीजर रियेक्शन था एक बार फिर मैंने चेक किया मैं का इतने सारे लोग तो गलत कमेंट नहीं कर सकते हैं मुझे Instagram पे भी बहुत सारे लोगों ने DM किया था अगर आप Instagram पे मुझे follow करना चाहते हैं तो Nikhil Sharma R. जी के नाम से मेरा idea आपको मिल जाएगा description नीचे उसका link जो है Instagram का नीचे description में भी बिल जाएगा चलिए चलते हैं फुलबंती की तरफ फुलबंती की टीजर के वीडियो के end में एक सवाल पूछा था कि प्राजक्ता जी या अमृता जी एक idea था मेरे को क्योंकि मैंने प्राजक्ता जी को पहले कभी इस तरह के रोल में नहीं देखा था उनकी तो शायद मैंने कोई फिल्म ही नहीं देखी थी प्राजक्ता जी को डांस में देखना अच्छी वात अमृता जी को एक भी वोट ना देणा यह तो अच्छी वात नहीं है शुब रात रही चली फिलाल सारी बाते कट्टू क्रेप अब हम चलते हैं फुलबंती का ट्रेलर स्टार्ट कर दर्मपता का अ शांज जूर्ड ांज दर्पारा अपलाः अभिमाण या दर्पारा ध अपमाना साथी अ शात्र उपदी मं पुल्वन थी भाईया पन कुणावर आरोप करता है कलता है का अप लेला आमे प्लोहस्पती मानतो त्यांना मी जर खोट बोलत असन तर यांचास गालत लिया तलवरी न जी भग्छाटा माझे थामा तू तसा तू जाक्षेत्रा मदे विद्वान है महापंडित है तशिती न क्याना करे प्लोहस्पती वर्जा सब्सक्नावल में मड्यास थरा मड्यारा क्या त्यांस्टारा जांस लिव लेग श् 멋있! हलता है, को दोसी बालत शक्यारो सम न आईखेतितानी है इनाचनार अने मी बखवाजवाजोनार हे प्राक्तन कुणी ही बदलनेंचा प्रैदना करूने ताल जपाईचा की तोल हे दोही बाजुनी महतवाचा ठरनार है क्या बाद? अधाईवाट के तिती सोपी संजुनाता ओहो तुम्चे आवानास मी तैयार है तुम्ही मी पन तैयार है तुम्चे आवाना ला मी पन तैयार है मी पन तैयार है प्राजक्ता जी जो है गौरब को भी लिया ही छोटे से रूल में एक बात जो मैं ट्रेलर देखते देखते मेरे रिवाक में आ रही थी वो ये था कि कितना बढ़िया पता इसको अगर हम कहें तो एक सही तरीका है टीजर ट्रेलर और उसके बाद मूवी काटने का काटने का मतलब एडिटिंग करने का ये जो एडिटिंग करते हैं और जो इस सतरे के फील्ड से जुड़े के होते हैं उनकी चपदावली होती है काटना वहाँ खैर जो भी है तो एडिटिंग अब देखो जो इसका टीजर था ना उसमें कहीं पे भी ये नहीं लगा कि actually में कहानी क्या होने वाली है और उसका जो शास्त्री जी होंगे उनका क्या टेक होने वाला है ट्रेलर में शुरुआथी शास्त्री जी से करी है और यहाँ पे खुल की आई है अपनी जो निर्तिकी है फुलवन्ती और वो उनको चैलेंज करती है और चैलेंज वो मान भी लेते हैं वो कहते हैं कि आई सम्हाव गुफटब जो नीचे सब्टाइटल आ रहा था उसे साब से मैं बता रहा हूँ और उसका चैलेंज एक्सप्ट करते हैं और वो डीटेलिंग बहुत बढ़िया है इसमें वो सामव और धरमवीर और कई कई मूवीज में मैंने उनको देखा है तो गश्मीर तो मतलब बढ़िया है तो इस तरह से आपने टीजर काटा और उसके बाद एक नया ट्रेलर कई बार क्या होता लोग टीजर को काही एक्स्टेंडड वर्जिन बना देतें ट्रेलर में अभी तक आप असरी जी है जो कश्मीर है उन्होंने का है कि ठीक है अब मैं तुम्हारा चैलेंज जो है एकसेप्ट करता हूं मी अनी मी एकसेप्ट वो जो दोनों हाथ जोड़के एक दूसरे को करते हैं वो और इसके बाद अभी फिल्म में और कई लेयर्स खुलनी बाकी है ऐसा हमको ट् अब अगला कदम क्या होने वाला क्योंकि चैलेंज तो फुलबंती का शासरी जीना एकसेप्ट कर लिया है उसके बाद क्या होगा जो मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि जो लेयर अभी भी खुलनी बाकी है वो फिल्म में खुलेंगी इसलिए सबसे पहले कहानी लिखने वाले को बहुत-बहुत बदाई एडिटिंग करने वाले को कहानी कितनी भी अच्छी हो अगर आपका एडिटिंग अच्छी नहीं है अगर आपका ट्रेलर टीजर और फिल्म अच्छी नहीं कटी है यानि का एडिट अच्छी नहीं हुई है तो फिर सब बेकार और उसके उपर सबसे उपर डिरेक्टर यही जो तीन स्टेप्स है ना कहानी लिखना एडिटिंग करना उसकी और फिर उसका डिरेक्शन बहुत क्लासिक यह तीनों मतलब ऐसे 1,2,3,1,2,3,1,2,3 है पूरी फिल्म में इन्हीं के उपर पूरी फिल्म में टिकी होने वाली है दूसरा जो सबसे बड़ी बात में करने जा रहा हूं वो है इस मूवी का प्रोड़क्शन लेवल उस तरह का महल दिखाना उस तरह का दरबार दिखाना उस तरह का जिस लेवल पे प्रोड़क्शन हुआ है ना इस पूरी फिल्म का जूमर आर्ट वर्क मुझे नहीं याद कि मैंने किस फिल्म में देखा था मराठी बहुत content तो अच्छा होता ही है लेकिन अब यहाँ पर production level भी बहुत अच्छा आया है तो projecta जो इसकी producer भी है उनका बहुत बड़ा bank balance ऐसा dumb and doll हो गया होगा लेकिन यह movie बहुत अच्छी है कमाकी भी दे देगी undoubtedly कमाकी भी दे देगी और बहुत सारी बाते करनी होती क्योंकि क्या है कि आब जग-जग-जग-जग-जग-जग-जग-जग पूरा trailer देखता होना तो बहुत सारी चीजे दिमाच में चल रही होती है हाँ एक चीज मुझे याद आई कि इसमें देखो विद्वान पंडित शास्त्री ये कई जगे ये शब्द यूज हुए हैं वैसे मुझे पता है कि मराठी फिल्मों में हिंदू धर्म को लेकर या हिंदू धर्म की रिती रिवाजों और प्रथाओं को लेकर कभी भी गलत कुछ बोला नहीं जाता ये मैं एकदम कन्फरम हूँ लेकिन अगर गच मलब नहीं होना चाहिए ऐसा तो क्योंकि एक निर्तिकी और एक विद्वान आप प्रवीन जी की टीम स्नेहल जी की टीम और प्रयाजक्ता की टीम और इन लोगों से भी मुझे पूरी उम्मीद है कि इन्होंने पूरा उसका सम्मान किया होगा तो ये था अब या सबसे अच्छा मेरे को जो मलब पॉइंट लगाना इसमें वो यही लगा कि जिस तरह से टीजर कटा उसका बिलकुल अलग ट्रेलर था वहाँ पे टीजर में फुलवंती का रोल जादा दिखाया यहाँ पे इन्होंने एक नया करेक्टर ही इंटेड्यूस कर दिया क यह है शास्त्री जी यहाँ पे शुरू ही ट्रेलर वहाँ से हुआ और अभी भी कई लियर्स फिल्म में खुलने बाकी होगी तो यह था मेरा रियेक्शन और मुझे बहुत दिल से खुशी है बहुत अच्छा लग रहा है कि इस तरह की एक फिल्म आ रही है जो प्रोडक्श पूश उनको भी इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं